हेलो मेरे प्यारे बच्चों, तो आप सभी को आपके अपने YouTube channel mission 2 पे आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम क्लास नाइन्थ का Social Science यानी सामाजिक विज्ञान का मोस्ट इंपॉर्टेंट 40 Objective Question को आज इस वीडियो में करवाने वाले हैं, जो आपके फाइनल परीक्षा के लिए बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये सारे क्वेश्चन बच्चों आपके मॉडल क्वेश्चन से दिए गए हैं, ऑफिशियल क्वेश्चन है, जैक बोर्ड का ऑफिशियल क्वेश्चन, ठीक है। तो आपके एग्जाम के लिए सारे क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं, कौन कौन से सवाल दिए गए हैं जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला सवाल जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इतिहास से दिया गया है सवाल, ठीक है। देखिए हम जो भी क्वेश्चन करवाएंगे आपको हिंदी और इंग्लिश में दोनों में रहेगा, तो जो बच्चे इंग्लिश वाले होंगे वो इंग्लिश को देखेंगे, हिंदी वाले हिंदी को देखेंगे, ठीक है। तो पहला सवाल क्या दिया हुआ है, फ्रांस की क्रांति कब शुरू हुई, ठीक है, 14 जुलाई 1789, 14 जुलाई 1779, 14 जुलाई 1769, 14 जुलाई 1759, ठीक है। तो फ्रांस का जो क्रांति हुआ था ना, ये 14 जुलाई 1789 को हुआ था, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर 1 जो है इसका सही हो जाएगा का, ठीक है। बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट सवाल, टाइद क्या है, ठीक है। तो प्रत्यक्ष कर, अप्रत्यक्ष कर या फिर धार्मिक कर या कृषि कर। तो जो टाइद है ना, ये आपका धार्मिक कर है बच्चों, याद रखिएगा। ये क्या है, एक धार्मिक कर है। ऑप्शन नंबर 1 इसका गा इसका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है, गा। चलिए आगे देखते हैं हम लोग, तीसरा नंबर क्या दिया हुआ है, समाजवादी विचारधारा के प्रवर्तक कौन थे, ठीक है। तो Robert Owen, Karl Marx, Louis Blanc या फ्रेडरिक एंजल्स, ठीक है। तो समाजवादी विचारधारा के जो प्रवर्तक थे ना, ये आपका कार्ल मार्क्स जी थे, ठीक है। ऑप्शन नंबर खा इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं हम लोग, 4 नंबर क्या है, द्वितीय विश्व युद्ध कब से कब तक हुआ। काफी इंपॉर्टेंट सवाल बच्चों, काफी वायरल सवाल। द्वितीय जो विश्व युद्ध हुआ था ना, ये आपका 1939 से 1945 में हुआ था, ठीक है। ऑप्शन नंबर का इसका राइट हो जाएगा, 1939 से 1939 तक चला था ये द्वितीय युद्ध। आपको मेरे प्यारे बच्चों, आपको कमेंट करके बताना है कि प्रथम विश्व युद्ध कब से कब तक चला था, ठीक है, प्रथम विश्व युद्ध, ठीक है। और यही चारों में से आपका एक ऑप्शन है। चलिए बताइए फटाफट, 4 का कौन सा हो जाएगा कि प्रथम विश्व युद्ध पूछता है तो क्या आप आंसर करते हैं, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं हम लोग, स्लीपर कहाँ लगते हैं। तो स्लीपर जो लगता है बच्चों, ये रेल की पटरी पर लगता है। कहाँ पे लगता है, रेल की पटरी पर, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर गा इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल देखो, जम्मू के कश्मीर के चरवाहों को क्या कहा जाता है, गुज्जर बकरवाल, गद्दी, मजदूर, मोटिया। तो जम्मू कश्मीर के चरवाहा को क्या कहा जाता है बच्चों, तो याद रखिएगा गुज्जर बकरवाल कहा जाता है। ऑप्शन नंबर का इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं हम लोग, कैप्टन सिविंग कौन था। काफी नया सवाल है मेरे प्यारे बच्चों, कैप्टन सिविंग कौन था, ठीक है। तो कैप्टन सिविंग जो था ना, ये एक काल्पनिक नाम था, ठीक है, ये कोई इंसान नहीं, ये काल्पनिक नाम था। ऑप्शन नंबर गा इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, किस देश ने क्रिकेट, क्रिकेट का आविष्कार किया, तो इसमें आपका जर्मनी, फ्रांस, इटली या इंग्लैंड। तो क्रिकेट का जो आविष्कार किया था ना, ये इंग्लैंड किया था मेरे प्यारे बच्चों। तो ऑप्शन नंबर गा इस, घा इसका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। वीडियो कैसे लग रहा है मेरे प्यारे बच्चों? वीडियो अच्छा लग रहा है तो हमारे इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर देंगे, ठीक है। चलिए अगला सवाल क्या है, लोगों की पहचान किससे होती है? तो लोगों की पहचान किससे होती है? भाषा से, संस्कृति से, पोशाक से, इनमें से कोई नहीं। तो लोगों की जो पहचान होती है बच्चों उसके कल्चर से होती है, उसकी संस्कृति से होती है। ऑप्शन नंबर खा इसका राइट हो जाएगा, ठीक है, लोगों की पहचान। चलिए अगला सवाल देखते हैं हम लोग, हिटलर कौन था भाई? ठीक है, इटली का तानाशाह शासक, जापान का तानाशाह शासक, जर्मनी का तानाशाह शासक या फिर ब्रिटेन का तानाशाह शासक। तो हिटलर जो था ना मेरे प्यारे बच्चों, यह आपका जर्मनी का तानाशाह शासक था। ऑप्शन नंबर गा इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, जो कि आपके भूगोल से सवाल दिए गए हैं, क्या सवाल है जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से किस राज्य से कर्क रेखा नहीं गुजरती है? राजस्थान, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, त्रिपुरा। तो आपको पता है बच्चों कि भारत के आठ राज्यों से होकर कर्क रेखा गुजरती है, ये तो पता है। इसमें से आपका राजस्थान से भी गुजरता है, छत्तीसगढ़ से भी गुजरता है, त्रिपुरा से भी, लेकिन उड़ीसा से होकर कर्क रेखा नहीं गुजरता है। ऑप्शन नंबर खा इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए आपसे एक सवाल है बच्चों कि झारखंड, झारखंड से होकर, झारखंड से होकर कर्क रेखा गुजरता है, हाँ या नहीं में आप जवाब देंगे, ठीक है, हाँ या नहीं, झारखंड से होकर कर्क रेखा गुजरता है या नहीं गुजरता है। चलिए अगला सवाल देखते हैं हम लोग, क्या है। देखो बाबू क्या है, एक स्थलीय भाग जो तीन ओर समुद्र से घिरा हो क्या कहलाता है? ठीक है, तट, प्रायद्वीप, द्वीप या इनमें से कोई नहीं। तो एक स्थलीय भाग, मान लो कि एक स्थल भाग है, ठीक है, और इसके तीन साइड समुद्र है, ठीक है, पहला साइड, दूसरा साइड, तीसरा साइड, तीन साइड से समुद्र से घिरा हुआ है, तो इसको हम लोग कहते हैं प्रायद्वीप। याद रखिएगा क्या कहते हैं, प्रायद्वीप कहते हैं। अगर कोई भी स्थल भाग है और उसके तीनों साइड समुद्र ही समुद्र है तो उसको हम लोग कहेंगे प्रायद्वीप। लेकिन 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 अगर चारों साइड समुद्र रहा तो सर, तो उसको हम लोग द्वीप कहेंगे। तो दोनों चीज़ों को आपको अच्छे से याद रखना। अगर तीन साइड से पानी है मेरे प्यारे बच्चों तो आपका प्रायद्वीप, और चा-, चारों साइड से अगर समुद्र ही समुद्र है तो वो आपका हो जाएगा द्वीप, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं हम लोग, क्या दिया हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सा वृक्ष की शाखाओं के समान अपवाद प्रतिरूप प्रणाली को दर्शाता है? तो अरीय, केंद्राभिमुख, द्रुमाकृतिक या जालीनुमा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका गा नंबर द्रुमाकृतिक, ठीक है। अगला सवाल देखिए यहाँ पे क्या दिया बाबू, नीचे दिए गए स्थानों में से किस स्थान पर विश्व में सबसे अधिक वर्षा होती है? कितना लॉलीपॉप सवाल पूछ दिया बताओ। सबसे ज्यादा वर्षा कहाँ होती है? तो मेघालय में होता है। कहाँ होता है? मेघालय में। सर आंसर नहीं दिया हुआ है सर मेघालय। अरे बाबू मेघालय में ही मासिनराम है, ऑप्शन नंबर गा इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। अगर राज्य पूछ देगा तो मेघालय, और यहाँ पे पूछेगा ऑप्शन देगा मासिनराम, तो मासिनराम में क्लिक करना है, मतलब टिक करना है, गोल गोल घेरा करके आना है ना। चलिए रबड़ का संबंध किस प्रकार की वनस्पति से? तो रबड़ का, रबड़ का जो संबंध है ना ये आपका उष्णकटिबंधीय वर्षावन से, ऑप्शन नंबर घ इसका राइट हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं हम लोग, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में प्रवास आबादी की संख्या वितरण एवं संरचना में परिवर्तन लाता है? ठीक है, तो प्रस्थान करने वाले क्षेत्र में, आगमन करने वाले क्षेत्र में, प्रस्थान एवं आगमन करने वाले दोनों क्षेत्र में, या इनमें से कोई नहीं। तो प्रस्थान एवं आगमन दोनों करने वाले क्षेत्र में क्या होता है? प्रवास आबादी की संख्या वितरण एवं संरचना में क्या करता है? परिवर्तन लाता है, चेंजेस लाता है। अगला सवाल देखिए, भारत का सबसे पूर्वी देशांतर कौन सा है? ठीक है, संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्व, सतहत्तर डिग्री छः मिनट पूर्व, अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्व, बेरासी डिग्री बत्तीस मिनट पूर्व। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आप लोग का का नंबर संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्व, ठीक है, भारत का पूर्वी देशांतर है। चलिए अगला सवाल देखते हैं हम लोग, क्या है? भारत की पूर्वी भाग में म्यांमार की सीमा का निर्धारण करने वाले पर्वतों का संयुक्त नाम क्या है? तो वो है आपका पूर्वांचल। क्या नाम है मेरे प्यारे बच्चों? पूर्वांचल, ऑप्शन नंबर खा इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला देखा देखिए, उलर झील निम्नलिखित में से किस राज्य में है? राजस्थान, पंजाब, उत्तर प्रदेश, जम्मू कश्मीर। तो उलर झील जो है ना आपका, उलर झील है ये आपका जम्मू कश्मीर में है प्यारे बच्चों, ऑप्शन नंबर घा इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं हम लोग, ग्रीष्म ऋतु में उत्तरी मैदानों में बहने वाली पवन को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? तो ग्रीष्म ऋतु में, गर्मी के ऋतु में बच्चों उत्तरी मैदान में जो बहने वाली पवन है, जो बहने वाली हवा है, उसको हम लोग लू कहते हैं। ऑप्शन नंबर गा इसका राइट हो जाएगा। ठीक है, गर्मी के समय में कैसा हवा चलता है भाई? लू चलता है, लू लू लू, याद रखेगा। नागरिक शास्त्र से आप कुछ सवाल कर लेते हैं हम लोग, क्या है? इनमें से कौन सा देश सबसे पहले अपने वयस्क नागरिकों को मतदान का अधिकार दिया? तो सबसे पहले वयस्क नागरिकों को मतदान का अधिकार कौन सा देश दिया था? रूस, न्यूजीलैंड, ब्रिटेन, अमेरिका। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आप लोग का न्यूजीलैंड। ठीक है, क्या हो जाएगा? न्यूजीलैंड, ऑप्शन नंबर खा इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं हम लोग, नेक्स्ट सवाल हम लोग देखते हैं क्या दिया हुआ है, किस देश में आंग सान सूची का संबंध था? ठीक है, म्यांमार, घा, घाना, पोलैंड, न्यूजीलैंड। तो आंग सान सूची का जो संबंध था बच्चों ये आपका म्यांमार में था, ऑप्शन नंबर का इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं हम लोग, लोकतंत्र के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य नहीं है? ठीक है, लोकतंत्र के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं, सही नहीं है? ठीक है, लोकतंत्र शासन को अधिक जवाबदेह बनाता है, ये तो सही कह रहा है, सत्य है। लोकतंत्र बेहतर निर्णय लेने की संभावना बढ़ाता है, ये भी सही कह रहा है। लोकतंत्र नागरिकों को सम्मान बढ़ाता है, ये भी सही है। लोकतंत्र मतभेदों और टकराव को बढ़ाता है, ये गलत कह रहा है बच्चों, ये जो है ना ये कथन सत्य नहीं है, ऑप्शन नंबर घा इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। ठीक है, टकराव नहीं बढ़ाता है लोकतंत्र। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं हम लोग, संविधान का वह वह कथन जिसमें से कोई देश अपने संविधान के बुनियादी मूल्यों और अवधारणाओं को स्पष्ट ढंग से कहता है कहलाता है, तो उसको हम लोग प्रस्तावना कहते हैं बच्चों, ऑप्शन नंबर खा इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं हम लोग, संविधान, भारत का संविधान कब बना? ठीक है, छब्बीस जनवरी उनचास, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ पचास।
तो भारत का जो संविधान बना था ना, ये आपका 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हुआ था बच्चों, याद रखिएगा, ठीक है। जब बना पूछेगा, ठीक है, इसमें दो सवाल आ सकता है, जब बना बोलेगा तो 26 नवंबर उनचास, और जब लागू पूछेगा कि लागू कब हुआ तो याद रखिएगा 26 जनवरी, 26 जनवरी 1950, ठीक है, उनचास है ना, दो महीना बाद, मतलब कि नवंबर दिसंबर, दो महीना बाद लागू हुआ था। बना था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, लेकिन लागू हुआ था 26 नवंबर 1950 को। इस दोनों चीज़ों को अच्छे से आपको याद कर लेना है, ठीक है। अगला सवाल, लोकसभा में अनुसूचित जनजातियों के लिए कितने सीटें आरक्षित है, ठीक है, 79, 25, 41, 40, ठीक है। तो लोकसभा में अनुसूचित जनजाति कितने सीटें के लिए आरक्षित है बच्चों? तो ये जो है ना थोड़ा सा पुराना डेटा है, मैं नए डेटा के हिसाब से बता देता हूँ कि अनुसूचित जाति जो है ना ये अभी 84 है, ठीक है, कितना है 84, ठीक है। मैं दोनों चीज़ को अच्छे से बता देता हूँ, ठीक है। जन जनजाति हो गया, और अनुसूचित जाति अगर पूछता, ठीक है, अगर जाति पूछेगा अभी करंट डेटा में तो ये 47, ठीक है, जो कि पहले था आपका 79, ठीक है। एक बार मैं फिर से बोल देता हूँ कि पहले आपका अनुसूचित जनजाति ये वाला, ठीक है, ये 79 था और अब हो चुका है 84, ठीक है। तो नए डेटा को आप याद रख लेना। और दूसरी बात की अनुसूचित जाति अगर पूछते था, ठीक है, मान लो कि अनुसूचित जाति बोल देता, तो जाति जो था ना पहले था आपका 41 और अब हो गया 47, ठीक है। तो दोनों चीज़ों को आपको अच्छे से याद रख लेना है बच्चों, ठीक है। तो इसमें से तो कोई ऑप्शन नहीं होगा, 84 इसका राइट आंसर हो जाएगा, कोई भी ऑप्शन 84 बना दो और मार दो, ठीक। चलिए अगला सवाल देखते हैं हम लोग। भारतीय संसद के अंग नहीं है, तो देखिए राष्ट्रपति, राज्यसभा, लोकसभा, ये तो तीनों अंग है, लेकिन सर्वोच्च न्यायालय जो है ना ये भारतीय संसद के अंग नहीं है, है ना। अगला सवाल देखते हैं, भारतीय नागरिकों के अधिकार और स्वतंत्रता का रक्षा कौन करता है? तो ये न्यायपालिका करता है, गा नंबर इसका राइट हो जाएगा। राष्ट्रीय मानवाधिकार का कार्य नहीं है, सम्मान जारी करना ये तो है, किसी सरकारी दस्तावेज की जांच करना ये भी है, आरोपी का सजा, आरोपी को सजा देना ये राष्ट्रीय मानवाधिकार का कार्य नहीं है, ऑप्शन नंबर गा इसका राइट हो जाएगा। संविधान द्वारा किस बुराई और गैर कानूनी घोषित नहीं किया गया है, ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों का घा नंबर, अंतरजातीय विवाह, अंतरजातीय जो है ना ये गैरकानूनी घोषित नहीं किया गया। अगला सवाल देखते हैं हम लोग जो कि अर्थशास्त्र के है, ठीक है, और अर्थशास्त्र कितना लॉलीपॉप चैप्टर <laughs> मतलब ये सब्जेक्ट है, है ना, अर्थशास्त्र कितना लॉलीपॉप सब्जेक्ट है और इतना आसान सब्जेक्ट नहीं कर पाओगे तो फिर दिक्कत है। क्या है इकतीस नंबर सवाल, पालमपुर का मुख्य सिंचाई का स्रोत क्या है? तो ये नलकूप था, आप लोग को पता भी है ना। चलिए अगला सवाल देखते हैं हम लोग, हरित क्रांति का क्या है? हरित क्रांति जो है ना ये आपका कृषि में विकास है, ठीक है, हरित क्रांति किसमें है? कृषि में विकास, ऑप्शन नंबर का इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल देखिए, पालमपुर में खेती पर कितने लोग पर, कितने प्रतिशत लोग आश्रित हैं, ठीक है, तो ये पचहत्तर परसेंट बच्चों, पचहत्तर परसेंट लोग, ठीक है, पचहत्तर परसेंट लोग इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं हम लोग, जीविका चलाने के लिए कितने प्रकार के कार्य किए जाते हैं? तो दो प्रकार के कार्य किए जाते हैं, ऑप्शन नंबर का इसका राइट हो जाएगा। एक देश की श्रम शक्ति कितनी है? तो देश की श्रम शक्ति है ना पंद्रह से फिफ्टी नाइन वर्ष तक, यानी ऑप्शन नंबर गा इसका राइट हो जाएगा, याद रखिएगा पंद्रह से फिफ्टी नाइन वर्ष तक, इतने ही दिन तक ये श्रम शक्ति कहलाता है, ठीक है।
अगला देखिए, मनरेगा का पूर्ण रूप क्या है, ठीक है, मनरेगा, ठीक है, तो देखिए M G N R E G A, ठीक है, इसका फुल फॉर्म जो है ना आपका, ये महात्मा गांधी राष्ट्रीय रोजगार गारंटी अधिनियम 2005, ऑप्शन नंबर घ इसका राइट हो जाएगा। देखिए आप लोगों को जब मनरेगा का अगर ये नहीं पता रहेगा ना तो आप क्या करना ना, इंग्लिश वाला में देख लेना, ठीक है। इंग्लिश वाला में आप देख सकते हैं महात्मा गांधी, एम से महात्मा, ओहो एम से महात्मा है ना, कहाँ गया, एम से महात्मा, जी से गांधी, एन से नेशनल, आर से रूरल, ठीक है, और ई से एम्प्लॉयमेंट, और जी से गारंटी, और ए से एक्ट, ठीक है। तो देखिए सिंपल है, इंग्लिश वाला भी आप देख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं हम लोग। क्या देखो, भारत में किस राज्य की न्यूनतम प्रति व्यक्ति आय है, ठीक है, तो बिहार, बिहार का जो है ना प्रति व्यक्ति आय जो है ये कम है, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं हम लोग, क्या है, एन ई डब्ल्यू पी का पूर्ण रूप क्या है, तो एन ई डब्ल्यू पी का जो पूर्ण रूप है ना ये आपका, ये आपका हो जाएगा राष्ट्रीय कार्य के बदले भोजन योजना, ऑप्शन नंबर घ इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। आप यहाँ से भी मिला सकते हैं, एन से नेशनल, एफ से है ना एन ई डब्ल्यू है ना, ए, हाँ एफ डब्ल्यू से प्रोग्राम है ना, प्रोग्राम, ये डब्ल्यू से वर्क और पी से प्रोग्राम, ठीक है। तो ऐसे भी मिला सकते हैं, ऑप्शन नंबर घ इसका राइट हो जाएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं हम लोग, क्या दिया हुआ है, खाद्य सुरक्षा से आप क्या समझते हैं, तो खाद्यान्न की उपलब्धता बिल्कुल, आवास की उपलब्धता बिल्कुल, कपड़ा की उपलब्धता, इनमें से सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। खाद्य सुरक्षा का मतलब यही है। अगला सवाल देखते हैं जो कि लास्ट सवाल है मेरे प्यारे बच्चों, क्या है, राशन कार्ड कितने प्रकार के होते हैं, तो आपको पता होगा राशन कार्ड तीन प्रकार के होते हैं मेरे प्यारे बच्चों, ऑप्शन नंबर घ इसका राइट हो जाएगा। तो ये था मेरे प्यारे बच्चों आप लोग का सारा सवाल, ठीक है, चारा सारा जो है चालीस ऑब्जेक्टिव सवाल जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, vvi है, ठीक है। उम्मीद है कि आपने सभी क्वेश्चन को समझ लिया होगा, याद भी हो गया होगा। और ऐसे ही आप लोग का और भी वीडियो अपलोड है बच्चों, Social Science का, मैथ का, साइंस का, सारा का सारा लगभग पाँच पाँच सेट, छः छः सेट, सात सात सेट इस तरीके से अपलोड कर दिए हैं। आप सभी क्वेश्चन, सभी वीडियो को अगर आप देख लेते हैं ना तो आपको वो एकदम नाइन्थ में गारंटी के साथ आप अच्छा मार्क्स स्कोर करोगे, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटने वाला है, ठीक है। चलिए आपको कहाँ पे मिलेगा वो सारा वीडियो एक बार हम बता देते हैं, चूंकि आप लोग ढूंढ नहीं पाते हो, है ना, देखते तो हमारा वीडियो पसंद तो ज़रूर आता है और फिर मैसेज करते हो कि सर और वीडियो अपलोड कीजिए ना। और बाबू बहुत सारे वीडियो अपलोड है, ठीक है, बहुत सारा अपलोड है, ठीक है, और बहुत सारा अपलोड होने बाकी है। तो आपको और पुराना वीडियो जो है हमने अपलोड किया है जो दो चार दिनों पहले, वो कहाँ मिलेगा वो आपको हम बताते हैं। चलिए आइए हमारे आप यूट्यूब चैनल पे। अब आ गए हमारे यूट्यूब चैनल पे। आपको यहाँ पे कोना में सर्च का ऑप्शन आएगा मेरे प्यारे बच्चों, तो आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक कर देना है। सर्च पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ लिखना है mission two, M I double S I N और टू, ठीक है। टिक करेंगे तो इसके पे आप क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब हमारा चैनल खुल जाएगा आपको, ठीक है, चैनल खुल जाएगा। आप चैनल पे क्लिक करोगे तो इस तरीके से इंटरफेस नज़र आएगा, ठीक है। आने के बाद आप देख सकते हैं बच्चों इस तरीके से यहाँ वीडियो है, शॉर्ट्स है, लाइव है, पॉडकास्ट है। आपको थोड़ा सा इसको स्क्रॉल कर देना है, ठीक है, खिसका देना है थोड़ा। खिसकाने के बाद यहाँ प्लेलिस्ट दिखेगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे आप जैसे नाइन्थ क्लास में हो तो नाइन्थ वाले वीडियो ढूंढना, ठीक है। चूँकि ये टेंथ का भी एग्जाम चल रहा है ना, इसलिए थोड़ा सा ऊपर में है ये सब। आप देख सकते हैं, थोड़ा नीचे आएंगे, देखिए मैथ की तैयारी 2024 की, तो इसको आप क्लिक करोगे ना, मैथ का तैयारी यहाँ से आराम से कर सकते हो। देखो यहाँ पे दो तीन वीडियो अपलोड है और भी वीडियो अपलोड होगी यहाँ पे, ठीक है। और इसी तरीके से मैथ हो गया। चलिए और आप लोग को दिखाते हैं, टेंशन नहीं लेना है बाबू, हम है ना, फिर टेंशन मत लो। हाँ, साइंस का ये Social Science का आपको नाइन्थ का तैयारी करना है 2024 का, ठीक है। तो आप इस पर क्लिक करोगे, यहाँ पे सारा वीडियो आपको मिल जाएगा, ठीक है। आप बारी बारी से सारा वीडियो को आपको देख लेना है, ठीक है। और फिर से आ जाना है बैक और फिर अब चल जाना है साइंस में। कहाँ चले गया मेरे भाई? Science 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 ninth, हाँ Social Science हो गया था। नाइन्थ में साइंस का देखिए क्लास नाइन्थ साइंस तैयारी 2024 की, तो इस पर क्लिक करोगे तो इस पर भी आ जाओगे और यहाँ पे भी सारा वीडियो आपको मिल जाएगा। आप बारी बारी से सारा वीडियो को देखेंगे और ओके कर लेंगे अपना अपना एग्ज़ाम को, ठीक है। मतलब अपना प्रत्येक सब्जेक्ट को बढ़िया से बढ़िया बेहतर बना लोगे, ठीक है। और इसी तरीके से आप हिंदी हिंदी जो भी चाहिए आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा, आप वहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा आपको क्या करना है मेरे प्यारे बच्चों, शेयर कर देना है, ठीक है। आप इसका स्क्रीनशॉट लो और शेयर मार दो फटाफट दनादन, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप हमसे जुड़ने के लिए आप हमारा इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, ठीक है, और व्हाट्सअप ग्रुप सब में आप जुड़ सकते हैं, ठीक है। जुड़ने के लिए आप देखो यहीं पे आके और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। और नहीं तो फिर आपको यहाँ पे प्रोफाइल पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे आ गया हमारे पास टेलीग्राम आ गया, व्हाट्सअप आ गया, जिस पे आप जुड़ना चाहते हो जुड़ सकते हो बिंदास, है ना। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.